नमस्कार, मैं रितु ठाकुर आपका स्वागत कर रही हूँ मेरे चैनल Recipes Class dot com में। और आज मैं बनाने जा रही हूँ ग्रीन चिली फ्राई करके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम ग्रीन चिली को फ्राई करना। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर करें।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर 200 ग्राम ग्रीन चिल्ली ली है और जिन्हें मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। उसके बाद में आधी छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, आधी छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच अजवाइन और एक चम्मच हमने सरसों का तेल लिया है। तो सबसे पहले हम ग्रीन चिल्ली को बीच से कट करेंगे। तो एक ग्रीन चिल्ली उठाई मैंने और नाइफ़ के साथ में ऐसे कट कर लेंगे हम इसे। तो सभी ग्रीन चिल्ली को हम ऐसे ही कट कर लेंगे और एक अलग बर्तन में रखते जाएंगे। तो ग्रीन चिल्ली को मैंने कट कर लिया है। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो उसके बाद में हमने ऑयल डाला। सबसे पहले ऑयल को गर्म करेंगे। तो ऑयल गर्म हो चुका है। तो उसके बाद में हम इसमें अजवाइन डाल देंगे। तो अजवाइन को भी हम फ्राई करेंगे यहाँ पर। तो अजवाइन फ्राई हो चुकी है। उसके बाद में हम इसमें ग्रीन चिलीज ऐड करेंगे। उसके बाद में अमचूर पाउडर और नमक। उसके बाद में मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। तो यहाँ हम पहले एक कटोरी में पानी डाल रहे हैं। तो लगभग आधा कप पानी हम यहाँ पर ऐड करेंगे। तो मैं थोड़ा पानी और डालूँगी यहाँ पर। तो अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप इसमें एक नींबू का जूस निकाल कर भी डाल सकते हैं। थोड़ा पानी मैंने और ऐड किया तो आधा कप पानी हो गया है ये। तो उसके बाद में हम हाई फ्लेम पर इसे ढककर एक मिनट के लिए पकाएंगे। तो एक मिनट हो चुका है। अब हम चेक करेंगे तो जो हमारी हरी मिर्च है वो हमारी हल्की सी सॉफ्ट हो चुकी है। तो लेकिन इन्हें हमें अच्छे से पकाना है। तो अब फ्लेम को हम लो करेंगे और चार से पाँच मिनट के लिए ढककर रख देंगे। तो चार मिनट बाद हम चेक कर रहे हैं जो हमारी ग्रीन चिलीज़ हैं वो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी हैं बिल्कुल। तो इसे आप खाने का टेस्ट बढ़ाने के लिए खा सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है ये हरी मिर्च। पराठे के साथ, पूड़ी के साथ आप ऐसे भी खा सकते हैं। तो हमारी फ्राई हरी मिर्च बनकर तैयार है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें।